ओताना पीयर पर घमंड करनारी अने वात वातमा पीयर नी बड़ाई हाक्वावाडिक प्रग्नाई चारे एना शासुनू पीयर जोईतो एनी आखो फाटी गई लग्न ना बिजाज देवसे प्रग्ना एना पीयर थी आवेलो बद्धो सामन एना बेडरूमा मुंकावी डेवानू कहेचे परन्तु घरमा लग्न प्रशंग पार पाडी बदा खाकेला हाता तो ए बद्धो सामन मुको माटे कोईने पूर्षद नहोती जेती प्रग्ना नी नजर तो एना पीयर ना सामान परज टकी रहेती एना पीयर थी आवेला सामान मा प्रीज एशी मोटु समार्ट टेवी वगरे किमती उपकरणों हता साथे डबल बेड पलंग अने बीजू घणू बदू सामान पण हतु प्रग्ना ने एम हतु के मारा पीयर थी आवेलो एशी जल्दी जल्दी मारा बेड रूमा लागी जाई क्यांक एवन बने के मारा सासू एशी एमना रूमा लगावी दिवडावे सवारे जारे प्रग्ना नहवा माटे गई के तरत बात्रूम मा थी पाची आवी अने एना सासूने कहवा लागी के मम्मी अही बात्रूम मा गिजर पण नथी अने मने तो गरम पाणे थी नहवानी आदत्चे हूँ आवा ठंडा पाणे थे केवरी ते नहावू आ केवा घर मा आवी गई च्या नहवा माटे बात्रूम मा गिजर पण नती एना सासू बोल्या बेटा तु थोड़ी वार बेश हूँ ग्यास पड़ पर पाणी गरम करी बात्रूम मा मुखलावू च्यू पची तो आराम्ती नहाई सके चे प्रग्ना मोटो बगाडे बोली हवे मारे पाणी गरम थाय त्यां सुद्धी राह चोई पडशे मारा पियर मा तो दरेक बात्रूम मा गीजर लगावेला च्यू त्यां कोई आरीते पाणी गरम करी नहावा नथी जतू प्रग्ना ना सासू आ बद्धू सामडी रहिया हत्ता कारण के ए घणा सांत सो भावना हत्त एमने फटा फट मूटा तपेलामा पाणी गरम करी बात्रूम मा मुखी आप्यू त्यार बाद प्रग्ना नहावा गई नहाव्या बाद प्रग्ना एनना बेडरूमा गई अने एना पती महिग ने कहवा लगी के तमारा घरमा तो कोई सुविधा नती बात्रूम मा गीजर नती ने रश्रामा आरो पण नती हूँ क्यारे रेग्यूलर पाणी नती पीती पीमा न पड़ी जाओ, मैंक एना सामे जोवे छे, अने कहे छे, सारू तने सादू पाणी नड़तु होय तो, हुँ तारा माटे आरोना पाणेनी बोटल मंगावी दवचु, तारे एमाथीच पाणी पीवान, प्रग्ना बोली अत्यारतो तमे बोटल मंगावी, काम चलावी पण आवु घ्यां सुधी चाल शे, अवे तो आपना लगन थाई गया चे, अने हवे, हुँ बिजीवार आवु त्यां सुधी मा आरो लगावी दो, साथे बात्रों मा गिजर पन लगावी दो, हुँ मम्मी नी जेम नहवा माटे तपेलामा पाणे गरम नथी करवानी, घर प्रगना लगन प्रसंग पूरत थया, थता बदा महमानो पन करे रवान थया, अने घर खाली थवा मांडियो, प्रगना ना पीर थी, जे पन स्यामान आवियो हतु, ए बदु धिर धिरे फिटिंग थवा मांडियो, सामान मा आवेलो मोटू स्मार्ट टीवी जोता, मधु ब बोल्या, आपने आ टीवी होलमा फिट करावी देए, अने जूनु टीवी मयंगना बेडरूम मा फिट करावी देए, इलेक्टरी शेन ने बोलावी टीवी फिट करावं मा आवी रहियो हतु, त्या प्रगना एना बेडरूम मा थी बहार आवी जोय चे के, एना पीर थी मारा बेटरूम मा लगाडवा मन माटे आपयू छे। होलमा लगाडवा माटे नती आपय। वहुना आवा कडवा शब्दो शामड़ी बधा चकित थे गया। बधा येनू एवो वर्तन न गम्य। प्रग्नाना सासु मदू ब्यान बोल्या बेटा एमा आटलो गुष्षो तो होलमा शारू लागशे। एटले फीट करावी रहिया हता। प्रग्ना बोली मारा पीयर मा पन मोटू टीवी लागेलू छे। नाना टीवी मा जोवानी आदत तमने हसे। मने नती अने एटले ज मारा पपाई। मने आटलो मोटू टीवी आपिय। छे। प्राग्नाना आवशे अने जुनु टीवी होलमा रहिशे। ए जुनु पूराणू नानु टीवी मारा बेडरूमा न जोई। वहुनी आवी वातोर सामडी मदुब्यनने खणू खोटू लागिय। तो प्रग्नाना सस्रा कांतिलाल बोल्या के हुँतो पहला थीज कहतो हतो के आ जुनु टीवी अहीं बराबर छे। मने तो वर्षोति एमा नुजु जवानी आदत पड़ी गई छे। आटलू मोटू टीवी आपणने नप फावत। प्रग्नाना कहिया मुझब एनु टीवी एना बेडरूमा फिटिंग करावी देवाय। अने जुनु टीवी पाचु वलमा फि आवु छे, मारा पियर मा तेवु छे, मारा पपाय मने आ आप्यू छे, मारा पपाय मने पेलू आप्यू छे। आम जोईये तो आपना पासे पण कशी वस्तु नी कमी नती, तमे पन नोकरी करता हता अने महेंग पन हाल नोकरी करे छे। अत्यारे तमारू प्यांचन पन आपना घरमा कोई कमी नती, परन्तु ज्याती वहूं आवी छे, त्यारती ए आपना घरमा खामियो कालती रहे छे, एने तो एवु लागे छे के आ घरमा रहेली बदी वस्तुओ, एना पीयर थी आवी होई, एने एना पीयर पर कुब घमंड छे, कांतेलाल बोल्या कशो आपना घरमा घरमा खामा नवी छे, एने प्रमाणे रहेता और आपना प्रमाणे ठड़ता और वार लाग्षे, शमय जता ए आपने पन सारीरीते समझी जशे, तु एने थोड़ो समय आप बदू सारू थे ज़े छे, कांतीलाल ना कहेवाथी मधू ब्यान ने आशकारो थो प्रग्ना ए एना पियर्थी आवेल, टीवी अने एशी एना बिर्रूमा फिट करावे जिदू, एक रिवस मधुब्यान, आदू मर्चानी पेष्ट बनावा, प्रग्ना ना पियर्थी आवेलू मिक्षर वापरे छे, अने एनू ठाकणू खुली जत्ता प्रग्ना कहे छे ममी, तमे तमारू जूना जमानों मिक्षर वापरो, आ अत्यारना जमानानों मिक्षर छे, तमने आ चलावता नहीं आवडे, मधु बेन बोलिया हा बेटा, तारीवात चाची छे, मने तो आ आ मिक्षर मा कशुखबर नथी पड़ती, के कईू बटन दब्बावाती शुत थ हाई, अमारा जूना मिक्षर थी, तो आ, साव, अलक छे, प्रगना बोली, हाँ मारा पपाय मने ब्रांडेड वस्तोज आपी छे, ए हम्मेशा ब्रांडेड वस्तोज करीदी छे, क्यारे लोकल वस्तोज नतिक करीता, मधु बेन परी, उदास थाई गया, के वहु आजे फरी हाँ मारा घंने तुछ गणावी गई, आउ हम्मेशा धवाल लाग्यू तो एक दिवस मधु बेने, हिम्मत एक्टी करी, प्रगना ने कहिऊ के, बेटा तारा पीयर मां जे कई, परण छे, ए तारा पीयर नुचे, परन्तु हवे आ तारी सासरी, अने अहीं जे कई परण छे ये बदु तारू छे, मयं तो एना ज्वाबना कराणे हम्मेशा व्यस्त रहतो हतो, अने घरे प्रगना साथे हम्मेशा एना शासु सस्रा रहता, एक दिवस प्रगना एना पीयर जवानी होई छे, तो मधु बेन एना माटे बे साडियों खरीदी लावे छे, प्रगना जिय मारा घरे पहरी नाग छे, तारा उबर सारी लाख्षे, प्रगना मोडु बगरता आस्चरी ना हाव भाव साथे, कहे चे ममी आ तमे शुक गहो छो, तमे मारा माटे हजार वाडी बे साडि लावे छो, ममी हूं आ हजार रुप्या वाडी साडि नती पहरवानी, हजार पहर माटे कहों छो, जो हूं आ साडियो मारा पहर हैं थी नाक कपै जिशे, तमे तमारे पहर रुप्यो भाडी साडि मारा पहर्मा तुश सु अहीं पर नती पहरवार वाणी, तमे जानता नती क dollar पहर न पहर ուबारु, पहर हैं भाडं्य बेमारा पहर्मा पसंद हतो एटले पपाई आ लगनमाटे हाँ पाड़ी दिती बाकी तमें लोको मारा पियनी हैसियत ख बराबर जराई न थी कांतिलाल बदु सामड़ी रहिया हता अने यमना थी वहूना आवा सब्दो सहन न होता थै रहिया यमने कही बेटा हवे ते तारा पसंदगी प्रमाणे लव मेरज करिया छे तो एमा अमे शुकर शक्ये तने अमारो मयंग पसंद आवय तो ते एना साथे लगने करिली दा अने वात रही हैसियत नी तो हैसियत धन दोलत्ती नहीं परंतु तारा व्यवहारती बने छे तुमारा ओफिस मा पूछिले आखा सोसाइटी मा पूछिले अमारो केटलू नाम ने इज़त छे जो तने मदुये लावेली साड़ियो पसंद आवी होय तो तु तारा पियर न लई जा पन वारमवार तारा पियर नी बड़े हाकी अमने निचु देख़़वानी कोसिस न कर कांती लालनी वाते सामड़ी प्रगनाए मो चड़ावी दिदू अने थोड़ी वार पची एना रूम्मा जई जोर थी दरवाजो बंद करी रूम्मा बेशी गई मदू ब्यान बोलिया तमे सामाटे एने आ बदू कहिऊ तमेज तो कहो छो के एने समय आप आपना घर प्रमाणे सेड थे जशी कांते लान बोलिया ना मदू मारी सहान सकती पूरिथाई चुकी हती ए ज्यारे होई त्यारे एना पियनी बड़ाई मारी घमन देखाडी तारू अपमान करेचे तु एने सासु छे तो ए ए तने जेमतेम बोली जाये छे मदू बेन कांते लानने सांद करावे छे थोड़ा दिवसों बाद प्रगना घरती फोन आवे छे, एना नाना भाईनी सगाई हती, जेमा कांतेलानना आखा परिवाने आमंत्रन आप्यू हतु, प्रगना एना पियर जवानी तैयारी करवा लागी, त्यार बाद एने एना सासू, सस्राने कहिव, तमें मारा घरे ढंगन पहुजी गयो, पन प्रगना नो व्यवहार तियांज पन एवज रहियो, मैंक अने एना मातापिता ने चा पाणेनू कुछिया बाद, कोई ए एमना साथे वाद न करी, मैंकना मातापिता ये सगाईमा हाजरी आपी पर तरत घरे आवी गया, कारण के तिया प्रगना ना घर नकी करे छे के, हवे लगना वखते आपने तिया नहीं जई, कारण के तिया कोई ए आपनने ढंगती नथी चा पाणेनू पुच्चु के नथी आपना साथे कोई ये वाद करी, मधु बेन बोल्या, आपने वहुतो, एना पीयर मा देखाडू करवामा लागी गई हती, मारा घरमा आचे, मारा घरमा पेलू चे, हुँ हवे तिया क्यारे नथी जवा मांगती, कांतिलाल बोल्या, सारू हवे आपने तिया नहीं जई, समय जता प्रग्णाना नाना भहेना लगन नकी थया, अने संजोगमा एज दिवसे कांतिलाल नी बहेन दिक्रीनू पन लगना हतु तो ए, तिया जई नशक्या, आम बहेनने दिक्रीना लगनामा जईने कांतिलाल अने मदुबेन घरे आवी गया, तियार बाद घणा दिवसो पछी मदुबेन ना पियर्थी फोन आवियो के सवती नाना भहेना घरे दिक्रो थयो छे, तो एने रमाडवा आवू पडशी, गणू बदू आफवा इस्ता हत्ता, तो एमने कांतिलाने घईू सामळो मारो भत्री जो थयो छे, अने हूं घणा समय बाद मारा भायने मडवानी छो, तो हूं बदा माटे घणी बदी भेट लएने जैस, भत्री जा माटे सोनानू ब्रेसलेट एना कपडा, भाई भाबी म माटे कपडा अने विजा घणा बधा उफार लेने आपने जैस, कांतिलाल कहाँचे, सारू हो प्यांचना पैशा उपाडी लावचो, तारे जे खरिदू होई, तो ते खरिदे लेजे, कांतिलाल पैशाडी उपाडी लाग्या, त्यार बाद बदी खरिदी करिली दी, एमा मधुब्याने एक सरस मजानू लाकडानू पुडियू पन बनावडायू, प्रग्नाने आ बधू जोई नवाई लागी रही हती, कारण कि एनने आवबधू पहले वार जोई हतु, साथे एने सारू पन लागी रही हतु, ए विचारी रही हती के, मारा सासु, एमना पीयर मा माँटे आटलो बधू करवाने सीज जरूर छे, तमे तो क्यारे तमारा पीयर जता पण न थी, मारा आ घरमा पनिने आवे वर्ष पूरू थाई, पं मे तमने क्यारे तमारा पीयर जता न थी जोई, अने अत्यारे जावद छो, तो आटलो बधू लैने जावद चो, प्रग्ना मो मचकोडी बोली हुँ तमारा पियर मा आविने शू करू एपन गामडा मा तो मने जराई न फाव गामडे तो घर पण प्राबर नहीं हो त्या तो पाणी अने लायट नो पण धंग नती होतो ना कोई योस्ता होई एना करता हुँ अहीं घरेज ठीक छू मधुब्यन बोलिया तो एकवार मारा पियर आविने तो जो तने चोकस गम से मयंक पण बोलियो आ प्रग्ना मामाई आखा परिवाने आववा माटे कहिव छे तो तारे पन आवूज पड़ शे तो तो परणी ने आवी त्या थी त्या गैज नती तो मामाई नवी वहुने खा चेके त्या गामड केव हसे उन त्या केवी रिते रहिश गामडानों महल केव हसे आकरे ए डिवस आवी गयो जारे मधुब्यन एमना परिवार साथे एमना पियर पहुच्या त्या एमनों कूब धामदुमती स्वागत करवामा आवि ठोल वगाडी कामना लोकोई मधुब् ना मोटा मामा एक बगी बुलावे चे जेमा बे घुडा हता एमा मधुब्यन कांतिलाल अने वहु दिक्राने बिशाडे ने वाच्ते गाच्ते एमना घर सुधिले जावमा आवे चे मधुब्यनना आखा परिवाननों गामना लोको भवे स्वागात करी आक्षणोंने सासनु पियर गाममा चे तो त्यां तो कईयू नहीं होई पण बदु एना विचारवना विरुद निकडियो बगी एक आले शान हवेली सामे आवेने उभी रही ज्या अगणित रूम हता अने एना हवेली पर अट भूत कोतरणी करवामा आवी हती मधुब्यन साथे हवेली प्रवेश करता प्रग्ना चारे कोर बदु जोवेचे त्यार बाद बाजुमा जोवेचे तो त्रण मोंगी गाडियो हती गाई अने फ्यसोनों तबेलो हती पाणे नी व्यस्त माटे एमनों पूतानों बूर चे आ बदु जोई ने तो प्रग्नानी बोलती भंद थाई मोकर चाकर राखेला हता ए आविने डायनिंग टेबल पर हाथ धोड़ावेचे त्यार बाद भोजन पिरस्वामा आवेचे जेमा छोव प्रकारना शाथ पूरी रूटली बाजरीनों रूटलों दाड़ भात अने अनेक प्रकारनी विठायोंनों समावेश्थतों हतो जम्य पाद रात्रे बदा साथे बेशी ने वातो करी रहया हता परंतु प्रग्ना तो एना सासुने पूछवा आतुर हती के तमारा पियर आटलों सांदार छे तो ये तमें क्यारे किदूज नथी छेले प्रग्नाने मोको मरता एने पुछी नाक्यू के मम्मी मामा सू करे छे अन अने सवती वधारे खेती पण येमना खेतरों माज थाई छे येमना एक खेतरों माज थाई छे येमना एक खेतरों मा फार्म हाउस पण छे तुन जोईस्तो तारों मन खुछ तेले शे प्रग्ना बोली सू किदू ममे अहिम आमाना खेतरों मा फार्म हाउस पण छे खाशु नथी खरिद्वामा आवतु प्रग्ना विचारों माँ पड़ी गई कि एना सासुना पियर मा आतलू ओटू आरेशान खर चे चमिन चे गायी भेसो चे फार्म हावस चे त्रण त्रण मौगी गाडियो चे छता एमने क्यारे एमना पियर वीसे कर्मा कोई वाद नथी करी कि क्यारे कोई घमंड देखाड़ेओ नथी परन्तु में तो हम्मेशा मारा शासुने मारा पियर विशे कहिने बढ़ाई मारी छे एमनों अपमान करियु छे आजे एना शासुनु पियर जोईने एने एनु पियर फिकुल लागी रहियु हत्तु मारु घर तो त्रन माड़नु छे पन अहीं तो आखी हवेली छे जमा अगणित रूम छे प्रगना पोतानी जातने दिलगीरी मानी रही हत्ती एने दरेक वाद याद आवी रही हत्ती जारे एने एना सासु सामे पियर नी बड़ाय हाकी अपमानित करिया छे ए बस एटलू विचारी रही हत्ती के 11 घरे पोहुच्चू अने सासु पासे मारा दरेक शब्दानी माफी मांगू पांच दीवस रहिया बाद मदूब्यान अने आखोप परिवार घरे रवाना थाई छे एमना पियर तरफ खणा बदा उभार पण मले छे करे पोहुचीने प्रगना रातरे एना सासुना रूम्मा गई अने कहवा लगी ममी तमारा पियर मा बदा केटला धनवान छे तमे आटला सारा परिवार माथी छो छता तमे क्यारे यानी बड़ाय नथी मारी के नथी क्यारे खमंड करियो मेतमार केटली वार अपमान करियो औने येनो मने अफसोस थे रहे यो छे ममी तमे मने माप करी तो ज्या सुदी तमे मने माप नहीं करो त्या सुदी हूँ अही थी जवानी नथी मदुबेन बोलिया बेटा हुँ नान पन थी सुख सुविधामा रही हती त्यार बाद मारा लगन तारा सस्रा साथे थया ये सामने शिक्षक तरी के फरज बतावता हता अने खुब इमानदार हता जी जो इने मारा पीता जी ये मारा लगन येमना साथे नकी करी रिधा જोके એમની આરથિક પરિસ્તી સારી નહોતી જેથી મારા પિતા જીએ કણીએ વખત એમને આરથિક્રિતે મદદ કરવા દराये જે અને એત્તો તારી આખો જોય લીદુ હસેકે મારા પતી તથા મારીવાન ને કેટલુ વાન સન્માણ साथे जै सकोच्छू आ बदू सामड़ी प्रग्नानी आकोमा आशू आवी गया ए बोली ममी आजे तमे मने काईक नवू शिखावी छे चे हुँ मारा पियर मा क्यारे शिखीज नती हुँ हमेशा मारा पियर नी बड़ाई आकोमा व्यस्त रहती हती अने घमंडी बनी चुकी हती तमारू पियर जो या बाद मारो बदो घमं तूटी चुक्यो छे आजे मने बदी वातो खणो अप्सोस छे ममी तमे मने माप करीदो मदू बेन एमनी वहूने माप करीदे छे अने त्यारबाद प्रगनाना व्यवहार वर्तन सुद्री जाई छे जार्गना वर्तन सुद्री चिंजे और ढहो है सुद्री मोंप्सार सुद्री ल Christmas सुद्रीवाफ प्र थ Village कि गशे तया थ barn